नमस्कार दोस्तों, Pooja Designs and Stitching में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में एक बिल्कुल डिफरेंट स्टाइल की topi बनाएंगे। बहुत इजी है, बहुत जल्दी ये topi बन जाती है और फिटिंग भी इसकी बच्चे के बहुत अच्छी आती है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पेपर लिया है, मैं सबसे पहले आपको यहाँ पर पेपर पर कटिंग करके बताऊंगी कि किस तरीके से हमें कटिंग करनी है। छः से आठ मंथ के बच्चे के लिए हमने ये topi बनाई है। आपका जो भी मेजरमेंट हो आप उसके अकॉर्डिंग बनाएं। ये देखिए, यहाँ से मैं पेपर पर सात इंच पर निशान लगाऊंगी और दो तीन जगह सात इंच पर इस तरीके से लंबाई चौड़ाई हमें सात इंच रखनी है। तो सात सात इंच का आपको एक पूरा स्क्वायर यहाँ पर बना लेना है। ये देखिए इस तरीके से, जैसे मैं यहाँ पर पेपर पर बना रही हूँ। ये देखिए सात बाई सात का। तो आपका जो भी मेजरमेंट है एक कान से लेके दूसरे कान तक, तो उसका हाफ कर लें, तो हाफ का आपको स्क्वायर यहाँ पर बनाना है। तो नीचे देखिए मैंने हाफ इंच अंदर लिया है, डेढ़ इंच ऊपर निशान लगाया है और यहाँ कॉर्नर से हम दो इंच ऊपर निशान लगाएंगे और इन तीनों निशानों को इस तरीके से मिला देंगे। ये देखिए, और इधर की साइड भी हम इसमें हाफ इंच अंदर जाएंगे और डेढ़ इंच इस तरीके से जाते हुए इस पर भी सेम इसी तरीके से मार्किंग हमें करनी है और दोनों साइड इसी तरीके से स्ट्रेट लाइन बना देंगे। तो ये जो हमारा एक तरीके से फर्मा तैयार हुआ है, पैटर्न तैयार हुआ है, उसको हम कटिंग कर लेंगे। ये फ्रंट पार्ट है, तो फ्रंट पार्ट में आपको देखिए इस तरीके से हल्की सी गोलाई लगानी, हल्का सा कर्व यहाँ पर देना है। ये देखिए, ये बच्चे के मुंह की तरफ आएगा तो थोड़ा सा कर्व ये फिटिंग में बहुत सही रहेगा, इसलिए मैंने थोड़ा सा यहाँ पर कर्व लगाया है। तो ये देखिए इसी पर हम यहाँ पर कटिंग कर लेंगे। मेजरमेंट मैंने अच्छे से आपको एक्सप्लेन कर दिया है, फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर प्रॉब्लम पूछ सकते हैं, मैं उसका ज़रूर सॉल्यूशन बताऊंगी। तो ये देखिए इस तरीके से ये पैटर्न हमारा कट हो गया है। तो दो पार्ट हमें इसके कट करने हैं, दो पार्ट ही हमें मेन Fabric के कट करने हैं और दो पार्ट ही हमें लाइनिंग के। तो ये देखिए ये मेरा कॉटन में मेन Fabric है, तो मैं इस तरीके से डबल फोल्ड है देखिए, तो मैं इसको रखते हुए पेपर को, पेपर कटिंग को, और मैं दो पार्ट इसके यहाँ पर इसमें से कट कर लूँगी। बहुत आसान सी ये topi है, पहले इसी तरह की topi ज़्यादा बनाई जाती थी। ये देखिए, और कट कर लेंगे। ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है, एक व्यूअर्स ने कहा इस तरीके से उन्होंने फ़ोटो भेजी और कि इस तरह की topi आप हमें बनाकर दिखाइए। तो ये देखिए हमने कट कर लिया है, नीचे जो लाइनिंग है उस पर भी मैंने यहाँ पर कट कर लिया। तो देखिए दो पार्ट हमारे मेन Fabric के हो गए, दो पार्ट हमारे लाइनिंग के। ये पट्टी मैंने चारों तरफ लगाने के लिए लिए, तो ये पट्टी की जो चौड़ाई है ये देखिए, ये मैंने यहाँ पर पौने दो इंच के समथिंग लिए। और अब हम सबसे पहले लाइनिंग को अटैच करेंगे। हम दोनों को अलग-अलग स्टिच करते हुए और फिर अटैच करेंगे। इससे क्या है कि जो हमारा मार्जिन है जो हमने सिलाई का, सिलाई वाला जो पार्ट है वो अंदर की साइड चला जाएगा और सिलाई का जॉइंट बिल्कुल भी दिखाई नहीं देगा। तो ये देखिए दोनों साइड हमें इस तरीके से निशान लगा देना है, एक तो जो सिर के ऊपर ऊपर आने वाला और एक बैक साइड वाला। तो ये देखिए इस तरीके से इसको हमने यहाँ पर कर दिया है। तो कॉर्नर अच्छे से निकाल लेना है। मैं आपको दिखा रही हूँ क्योंकि उसको वापस हमें वापस उल्टा करना है, क्योंकि उल्टा करके ही अंदर की साइड लगेगा। बट इस तरीके से पहले इसके कॉर्नर वगैरह सारे अच्छे से निकाल के इसको बिल्कुल तैयार कर लें, प्रेस लगा लें ताकि वापस अंदर डालें तो ये मुड़े ना। तो ये अब मेन fabric पर भी सेम तरीके से हमें यहाँ पर स्टिच लगानी है जैसे हमने लाइनिंग पर लगाई थी। दो साइड हमें स्टिच लगा के और फिर इसको पलट लेना है। गर्दन वाले नीचे वाला जो एरिया और फ्रंट पे मुंह की तरफ जो एरिया आएगा वहाँ पर हमें सिलाई नहीं लगानी है। अच्छे से आप देख लीजिए। और अब मैं इसको सीधा कर लूँगी और कॉर्नर Pin की सहायता से अच्छे से निकाल लें। बिल्कुल कॉर्नर फिनिशिंग के साथ निकलना चाहिए। तो देखिए बिल्कुल कॉर्नर हमारे यहाँ पर निकल गया है। आप चाहें तो प्रेस लगा लें, नहीं तो नाखून से अच्छे से प्रेस करके सारे जो fabric है उसको बिल्कुल बाहर अच्छे से उसकी किनारियाँ बिल्कुल फिनिशिंग के साथ बाहर की साइड निकाल लें। अब ये देखिए इसको हम वापस उल्टा करेंगे जो हमारा लाइनिंग वाला था, और अब इसको हम अंदर की साइड डालेंगे। ये देखिए इस तरीके से। और अब जो इसके सेंड, ये देखिए यहाँ से जो कट से कट को मिलाएंगे और किनारे से जो मेन fabric और लाइनिंग है उनको दोनों कपड़ों को किनारे से मिलाते हुए इनको स्टिच लगा देंगे ताकि दोनों कपड़े आपस में सेट हो जाएं। बिल्कुल कम कम मार्जिन रखते हुए हमें यहाँ पर ये लगाने हैं। तो ये देखिए दोनों साइड मैं यहाँ पर इसी तरीके से सिलाई इस पर लगा दूंगी। ये देखिए इस तरीके से हमने जो नीचे वाला खुला वाला एरिया था सब पे सिलाई लगाकर बंद कर लिया है। तो दोनों पार्ट हमारे अच्छे से बंद हो गए। अब आप ये देखिए बिल्कुल लाइनिंग का कोई भी आपको जॉइंट बाहर की साइड दिखाई नहीं दे रहा, सारा वो अंदर हमारा यहाँ पर कवर हो गया है। अब ये देखिए ये नीचे की साइड है, अगर आपके गर्दन में से ढीला रहता है तो आप इस तरीके से बैक साइड से थोड़ा सा मोड़ सकते हैं। मैं यहाँ पर अब नीचे की साइड पट्टी लगाऊंगी, जो एक साइड से लेके पीछे से गर्दन में आता हुआ दूसरी साइड तक आएगा, तो वहाँ पर पट्टी लगाकर उसको बिल्कुल हम यहाँ पर बंद कर लेंगे। नीचे की साइड ये देखिए पट्टी को अटैच किया है, बाहर की साइड इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। तो जो फोल्ड वाली पट्टी रहेगी हमारी ऊपर की साइड वो हाफ इंच दिखनी चाहिए। देखिए जैसे मैं यहाँ पर सिल रही हूँ, बिल्कुल पाइपिंग का जितना पतला ना लें आप, यहाँ पर मोटी लें पट्टी ताकि दिखे, और दिखने से क्या है कि चारों तरफ इसके बॉर्डर बन जाएगा तो वो दिखने में भी बहुत सुंदर लगेगी। ये देखिए एक्स्ट्रा को कट कर देंगे। अब हमें फ्रंट साइड में जहाँ हमने कर्व लगाया था वहाँ पर हमें इस तरह की पट्टी लगानी है। आप चाहें तो रेब भी यहाँ पर लगा सकते हैं, बट मैं स्ट्रेट पट्टी यहाँ पर लगा रही हूँ। ये देखिए जो फ्रंट में यहाँ पट्टी लगाएंगे तो उसी में हमें बांधने वाली पट्टी का भी को भी ऐड करके चलना है, इसलिए आप यहाँ पर पट्टी दोनों साइड से एक्स्ट्रा लें। तो लगभग जो बांधने वाली आपको छोड़नी है वो सात से आठ इंच छोड़ सकती हैं आप। और इस तरीके से सिलाई लगा दें। ये देखिए अब हम इसको बाहर की साइड पलटेंगे। ये वाली topi अगर किसी के पास मशीन नहीं है, घर पर वो अपने बच्चे के लिए बनाना चाहते हैं तो बिल्कुल हाथ की सुई से भी बन जाएगी आसानी से। बिल्कुल पतले पतले आप टक लगा के और इसको अच्छे से बना सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से अब इस पट्टी को फोल्ड कर लेंगे और ये भी हमारी जो दिखती हुई साइड में हाफ इंच की होनी चाहिए, दोनों चारों तरफ एक जैसा बॉर्डर हो जाएगा। तो ये देखिए इसी को ऊपर लेते हुए बिल्कुल इसके किनारे किनारे से सिलाई लगाते हुए हम इसको यहाँ पर पूरी पट्टी को लगा लेंगे। मैंने यहाँ पर अलग Fabric की पट्टी लगाई है, आप चाहें तो सेम भी लगा सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से ये पट्टी हमारी पूरी लग गई है। तो इसमें हमारा बांधने वाला मार्जिन भी आ गया है नीचे। ये देखिए कुछ इस तरीके से ये topi कंप्लीट हो जाती है इस तरीके से। अगर आप इसमें कुछ और नहीं लगाना चाहते हैं तो मैं इसमें एक पॉम पॉम मैंने बनाया है उनका पट्टी के कलर का, और एक फ्लावर बनाया छोटा सा उनका, वो भी मैं यहाँ पर बीच में अटैच कर दूंगी। तो हाथ की सुई से मैं दोनों को अटैच कर दूंगी और फिर इसका आप फाइनल लुक देखिए। तो देखिए मैंने यहाँ पर इनको अटैच कर दिया है। Topi हमारी कंप्लीट होती है। वीडियो आज का कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.